Class 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर 4 स्टार्ट करते हैं और इस चैप्टर का नाम है QuadraticEquations. हमारे चैप्टर का नाम है QuadraticEquations और सबसे पहले हमने ये समझना है कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता क्या है। देखो, किसी भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को अगर आप जीरो के इक्वल इक्वेट कर दो ना, तो ऐसा करने से आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाती है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने के लिए आपके पास एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होना चाहिए। किसी भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को अगर आप जीरो के इक्वल पुट कर दो तो ऐसा करने से एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाती है। फॉर एग्जाम्पल, ये देखो, ये हमारे पास एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। कोई भी ऐसा पॉलिनोमियल जिसके अंदर वेरिएबल की हाईएस्ट पावर 2 होती है ना, उसे बोलते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। जो वेरिएबल की हाईएस्ट पावर होती है उसी को डिग्री भी बोला जाता है। तो कोई पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री 2 होती है उसे बोलते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, मतलब वेरिएबल की हाईएस्ट पावर 2 होगी। तो किसी भी ऐसे पॉलिनोमियल को जिसमें वेरिएबल की हाईएस्ट पावर 2 है, अगर आप उसे 0 के इक्वल इक्वेट कर दो तो ऐसा करने से हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाती है। ये एक और एग्जांपल है। देखो, इसके अंदर एक स्क्वायर वाले टर्म है, एक एक्स वाले टर्म है और एक कांस्टेंट टर्म है। क्योंकि वेरिएबल की वेरिएबल की हाईएस्ट पावर 2 है, इसका मतलब ये भी एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। और जैसे ही आप क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को 0 के इक्वल पुट करोगे, हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाती है। नेक्स्ट अब हमने ये डिस्कस करना है कि roots of a quadratic equation का मतलब क्या होता है। देखो, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ना, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करके जब आप x की वैल्यूज निकाल लोगे तो वो जो x की वैल्यूज आएंगी ना, उन्हीं को बोला जाता है roots of a quadratic equation. Root का मतलब होता है x की वो वाली वैल्यू जो आप इस इक्वेशन में x की जगह पे अगर पुट करोगे तो वो वैल्यू इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करके जब आप वेरिएबल की वैल्यूज निकाल लेते हो ना, एग्जैक्ट वैल्यूज निकाल लेते हो, तो उन वैल्यूज को ही रूट या फिर roots of a quadratic equation बोलते हैं। नेक्स्ट है standard form of a quadratic equation. Quadratic equation की स्टैंडर्ड फॉर्म ये होती है a x square plus b x plus c is equal to zero. सबसे पहले आपने स्क्वायर वाली टर्म लिखनी होती है, उसके बाद एक्स वाली टर्म लिखनी होती है और लास्ट में आपने कांस्टेंट टर्म को लिखना होता है। यहाँ पे जो a है ना, वो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, मतलब एक्स स्क्वायर वाले टर्म में एक्स स्क्वायर के आगे जो भी नंबर लिखा होता है ना, वो a होता है, उसे आप a से रिप्रेजेंट करते हो। जो b है वो x वाले टर्म का कोफिशिएंट है और जो c है वो कांस्टेंट टर्म को रिप्रेजेंट करता है। तो जब भी आपने किसी इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना होगा ना, तो पहले आपने स्क्वायर वाले टर्म को लिखना है, उसके बाद एक्स वाले टर्म को लिखना है और लास्ट में फिर कांस्टेंट टर्म को लिखना है। तो ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। अब आगे चलते हैं, 4.1 एक्सरसाइज के फर्स्ट क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Exercise 4.1 का question number 1 सॉल्व करते हैं। Check whether the following are quadratic equations. इस क्वेश्चन के काफी सारे पार्ट्स हैं और हर एक पार्ट में आपको एक अलग इक्वेशन दे रखी है। अब हमने चेक करके ये बताना है कि जो इक्वेशंस हमें दे रखी हैं क्या वो वाली इक्वेशंस Quadratic इक्वेशन हैं या फिर नहीं। तो एक एक करके ना हम सारे पार्ट्स को सॉल्व करते हैं। पहले फर्स्ट पार्ट के ऊपर आते हैं। देखो हर बार हम क्या करेंगे, इक्वेशन जो भी हमें दे रखी है ना उसे सिंप्लीफाई करेंगे और सारे के सारे टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड पर ले जाएंगे। उसके बाद अगर जो इक्वेशन बन रही है उसकी डिग्री 2 है, मतलब वेरिएबल की हाईएस्ट पावर अगर उसके अंदर 2 है तो इसका मतलब होता है कि वो Quadratic इक्वेशन है, और अगर वेरिएबल की हाईएस्ट पावर 2 नहीं है तो इसका मतलब है कि वो Quadratic इक्वेशन नहीं है। चलो स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट पार्ट के ऊपर आते हैं। तो फर्स्ट पार्ट में हम ये इक्वेशन दे रखी थी x plus one whole square is equal to two into x minus three. अब आपने लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करना है और राइट हैंड साइड को सॉल्व करना है और उसके बाद सारे के सारे टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड की तरफ ट्रांसफर कर देना है। चलो देखो यहाँ पे पहले लेफ्ट हैंड साइड पे x प्लस वन का स्क्वायर है ना, तो इसे ओपन करना पड़ेगा। A प्लस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus two a b. उस आइडेंटिटी को यूज करके यहाँ पे हमने इसे एक्सपैंड किया है। X प्लस वन का होल स्क्वायर बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, plus two times x into one, two a b वाले टर्म ये है। और यहाँ पे इस टू से आपने अंदर ब्रैकेट के अंदर वाले दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई कर देना है। Two multiply by x two x, और टू को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई किया तो माइनस सिक्स आ गया। ये वाला x square as it is, ये वन भी एज इट इज, इन सबको मल्टीप्लाई करके टू एक्स बन जाता है। ये वाले टर्म्स एज इट इज. अब इन दोनों को हम लेफ्ट हैंड साइड पर ट्रांसफर कर देंगे। जब ये वाले टर्म्स लेफ्ट हैंड साइड पर जाएंगे तो इनका साइन चेंज हो जाएगा। देखो पहले एक्स स्क्वायर वाले टर्म को लिखा, फिर एक्स वाले टर्म को लिखना होता है। जो टू एक्स है ना उसे आपने आगे लिखना है, और इस वाले टू एक्स को लेफ्ट हैंड साइड पर लेके आओगे तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, तभी माइनस का टू एक्स हो गया। दोनों एक्स वाले टर्म्स आ गए। उसके बाद लास्ट में नंबर्स को लिखना है, स्टैंडर्ड फॉर्म की तरह लिखना होता है। पहले स्क्वायर वाले टर्म आने चाहिए, उसके बाद एक्स वाले टर्म्स आने चाहिए और लास्ट में फिर नंबर्स आने चाहिए। तभी ये एक्स वाले टर्म को लिखा, यहां से भी एक्स वाले टर्म को हम ले आए थे और लास्ट में नंबर्स को लिखना है। तो ये वाला वन एज इट इज और ये माइनस सिक्स इस तरफ आएगा तो साइन चेंज हो जाएगा, प्लस सिक्स बन गया। अब एक्स स्क्वायर का x square as it is, ये टू एक्स और माइनस टू एक्स आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे और ये six plus one is equal to seven, तो x square plus seven is equal to zero, ये हमारी फाइनल इक्वेशन बन जाती है। अब इस इक्वेशन में देखो वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू है ना, तो इसका मतलब ये Quadratic इक्वेशन है।
वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू होनी चाहिए, स्क्वायर एक्स स्क्वायर वाले टर्म होनी चाहिए। एक्स वाली टर्म अगर नहीं है तो भी चलेगा, अगर कांस्टेंट टर्म ना हो तो भी चलेगा, लेकिन जो स्क्वायर वाली टर्म है ना उसका होना जरूरी होता है। जैसे ये एक्स वाली टर्म्स आपस में कैंसिल आउट हो गई थी ना, तो कोई बात नहीं है, तो भी ये Quadratic Equation रहेगी। जब तक स्क्वायर वाली टर्म है, जब तक इक्वेशन में वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू है, तो इसका मतलब है कि वो Quadratic Equation है। तो लास्ट में फिर आप लिखोगे given equation is a quadratic equation. तो ये जो इक्वेशन दे रखी थी, क्योंकि सॉल्व करके इक्वेशन के अंदर स्क्वायर वाली टर्म आ रही है, तो इसका मतलब ये Quadratic Equation है। सेकंड पार्ट पे आते हैं। सेकंड पार्ट में हमें इक्वेशन ये दे रखी है x square minus two x is equal to minus two into three minus x. अब हमने चेक करके बताना है कि ये वाली जो इक्वेशन है ये Quadratic Equation है या फिर नहीं। तो हम लेफ्ट हैंड साइड को सिंप्लीफाई करेंगे, राइट हैंड साइड को भी सिंप्लीफाई करेंगे, उसके बाद सारे के सारे टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड पर ले जाएंगे, उसके बाद देखते हैं कि क्या बनता है। तो लेफ्ट हैंड साइड पे तो पहले से ये सिंप्लीफाइड है, ये x square minus two x ये एज it is आपने लिख देना है। राइट हैंड साइड पे माइनस टू को अंदर आपने दोनों से मल्टीप्लाई करना है, minus two multiply by three is equal to minus six, और माइनस टू को माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो प्लस का टू एक्स बनेगा। अब इन दोनों टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड पे ले जाते हैं, पहले स्क्वायर वाले टर्म को लिखेंगे, उसके बाद एक्स वाले टर्म को लिखेंगे और लास्ट में फिर कांस्टेंट टर्म को लिखेंगे। ये देखो, पहले आपने स्क्वायर वाले टर्म को लिखा, उसके बाद ये एक्स वाले टर्म माइनस टू एक्स, और ये जो टू एक्स है इसको जब आप लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाओगे तो इसका भी साइन चेंज हो जाएगा, ये भी माइनस का टू एक्स बन जाएगा। और ये माइनस एक्स को जब लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाएंगे तो साइन चेंज हो गया, ये प्लस का सिक्स बन गया। अब x square as it is, ये माइनस टू एक्स और माइनस टू एक्स ऐड होके माइनस फोर एक्स बन जाता है और लास्ट में वाला सिक्स एज इट इज। तो ये हमारी फाइनल इक्वेशन बन गई है। अब इस इक्वेशन में भी देखो वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू है, तो इसका मतलब है कि ये Quadratic Equation है। इक्वेशन के अंदर अगर आप यहां से कांस्टेंट टर्म को हटा दो तो भी ये Quadratic Equation ही रहेगी। अगर आप यहां से एक्स वाले टर्म को हटा दो तो भी ये Quadratic Equation ही रहेगी। एक्स स्क्वायर वाले टर्म को नहीं हटा सकते, जो एक्स स्क्वायर वाले टर्म है ना उसका होना जरूरी होता है। वेरिएबल की जो हाईएस्ट पावर है वो अगर टू है ना तो इसका मतलब है कि ये Quadratic Equation है। तो आप डायरेक्टली भी लिख सकते हो कि given equation is a quadratic equation, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो it is of the form a x square plus b x plus c is equal to zero. क्योंकि ये वाली इक्वेशन Quadratic Equation की स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ मैच कर रही है, तो इससे ये साबित होता है कि ये वाली जो इक्वेशन है वो खुद एक Quadratic Equation है। So the given equation is a quadratic equation.
थर्ड पार्ट पे आते हैं। थर्ड पार्ट में हमें इक्वेशन दे रखी है x minus two into x plus one is equal to x minus one into x plus three. अब हमने चेक करना है कि ये वाली इक्वेशन Quadratic Equation है या नहीं। तो इसके अंदर भी आपको लेफ्ट हैंड साइड पे और राइट हैंड साइड पे सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। देखो लेफ्ट हैंड साइड पे दो टर्म्स आपस में मल्टीप्लाई हो रही है ना, यहाँ पे पहले x है तो x से पहले आप इस पूरे टर्म को x प्लस वन को मल्टीप्लाई करोगे, फिर माइनस टू के साथ भी इस पूरे टर्म को मल्टीप्लाई करना है। ब्रैकेट्स ओपन कर रहे हैं। यहां पर भी पहले x के साथ इस पूरे टर्म को x प्लस थ्री को मल्टीप्लाई करना है, फिर माइनस वन के साथ भी इस पूरे टर्म को x प्लस थ्री को मल्टीप्लाई करना है। चलो ब्रैकेट्स ओपन करते हैं। x multiply by x is equal to x square और x को वन से मल्टीप्लाई करके x आ जाता है। Minus two into x is equal to minus two x और माइनस टू को वन से मल्टीप्लाई किया तो माइनस टू आया। राइट हैंड साइड पर भी ब्रैकेट्स ओपन कर देनी है। X multiply by x is equal to x square और x को थ्री से मल्टीप्लाई करके थ्री एक्स आ गया। Minus one into x is equal to minus x और माइनस वन को थ्री से मल्टीप्लाई करके माइनस थ्री आ गया। आगे और सिंप्लीफाई करते हैं। स्क्वायर वाली टर्म एज इट इज रहेगी, ये x वाली टर्म है, ये भी x वाली टर्म है, इन दोनों को सिंप्लीफाई करके माइनस एक्स आ जाता है। ये भी x वाली टर्म है, ये भी x वाली टर्म है, तो इनके जो कोफिशिएंट्स होते हैं ना उनको ऐड कर लेते हैं। x के जो आगे वाले नंबर्स है ना उन्हें ऐड सब्ट्रैक्ट कर लेना है। यहाँ पे x के आगे कोई नहीं है, जिसका कोई नहीं होता उसका वन होता है, तो one minus two is equal to minus one, तो माइनस वन एक्स बनेगा। और ये माइनस टू का minus two as it is, right hand side पर भी सिंप्लीफाई करना है। X square as it is रहेगा, थ्री एक्स में से एक एक्स को माइनस कर दिया तो टू एक्स रह गया, और ये लास्ट वाला minus three as it is. अब सारे टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाना है। ये वाला x square as it is और इस वाले एक्स स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके आओगे तो साइन चेंज हो जाएगा, माइनस का एक्स स्क्वायर बन जाएगा। फिर माइनस एक्स का माइनस एक्स और इस वाले टू एक्स को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाओगे तो माइनस का टू एक्स हो जाएगा। फिर लास्ट में कांस्टेंट नंबर्स को लिखना होता है, ये माइनस टू का माइनस टू और ये वाला माइनस थ्री इस तरफ आएगा तो साइन चेंज हो जाएगा, प्लस थ्री बन जाएगा। आपने स्टैंडर्ड फॉर्म के हिसाब से लिखना होता है, पहले दोनों स्क्वायर वाले टर्म्स को लिखोगे, फिर एक्स वाले टर्म्स को लिखोगे और लास्ट में कांस्टेंट नंबर को लिखोगे। अब एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे। माइनस एक्स और माइनस टू एक्स मिलकर माइनस थ्री एक्स बन गया और three minus two is equal to one. तो फाइनली ये हमारी इक्वेशन बन रही है। अब ये वाली जो इक्वेशन है ये Quadratic Equation नहीं है, ये तो लीनियर इक्वेशन है। इसमें देखो x की जो हाईएस्ट पावर है वो वन है, क्योंकि इसके अंदर स्क्वायर वाले टर्म नहीं है जिसमें वेरिएबल का स्क्वायर हो रहा हो, तो इसलिए given equation is not a quadratic equation. ये Quadratic Equation नहीं है बल्कि ये तो एक लीनियर इक्वेशन है।
नेक्स्ट फोर्थ पार्ट पे आते हैं। फोर्थ पार्ट में हमें इक्वेशन दे रखी है x minus three into two x plus one is equal to x into x plus five. अब हमने चेक करना है कि ये इक्वेशन Quadratic Equation है या नहीं, तो इसके अंदर भी लेफ्ट हैंड साइड पे और राइट हैंड साइड पे सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। देखो लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे x है ना, तो पहले x से आप इस पूरी टर्म को मल्टीप्लाई करोगे x into two x plus one, फिर माइनस थ्री से भी इस पूरी टर्म को मल्टीप्लाई करना है minus three into two x plus one, और राइट हैंड साइड पे x को इन दोनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, x मल्टीप्लाई बाय x वो x स्क्वायर बन जाएगा और x into five is equal to five x. ये ब्रैकेट्स ओपन कर देनी है, मल्टीप्लाई करके आप यहां तक पहुंच जाओगे। इसके आगे चलते हैं, टू एक्स स्क्वायर का two x square as it is, ये x माइनस सिक्स एक्स ये सिंप्लीफाई होकर माइनस फाइव एक्स बन जाता है, माइनस थ्री का minus three as it is, ये वाली दोनों टर्म्स को भी एज इट इज लिखा। अब इन सारी टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाना है और स्टैंडर्ड फॉर्म के हिसाब से लिखेंगे। पहले स्क्वायर वाली टर्म्स को लिखेंगे, फिर एक्स वाली टर्म्स को लिखेंगे, लास्ट में फिर कांस्टेंट नंबर्स को लिखेंगे। तो ये टू एक्स स्क्वायर का two x square as it is रहेगा। अब ये एक्स स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाओगे तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, माइनस का एक्स स्क्वायर बन गया, और ये माइनस फाइव एक्स का minus five x as it is, इस फाइव एक्स को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाएंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, माइनस फाइव एक्स बन जाएगा, और ये माइनस थ्री का minus three as it is. तो ये हमारी इक्वेशन बन गई है। इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं, two x square minus x square is equal to one x square, और माइनस फाइव एक्स और माइनस फाइव एक्स ऐड होके माइनस टेन एक्स बन जाता है, ये वाला माइनस थ्री का minus three as it is. अब इस इक्वेशन में क्योंकि वेरिएबल की हाईएस्ट पार्ट टू है तो इसका मतलब ये एक Quadratic Equation है। आप डायरेक्टली भी लिख सकते हो given equation is a quadratic equation, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो it is of the form a x square plus b x plus c is equal to zero, so it is a quadratic equation. क्योंकि ये वाली जो इक्वेशन है वो Quadratic Equation की जनरल फॉर्म के साथ मैच कर रही है, तो इससे ये साबित होता है कि ये एक Quadratic Equation है। नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। फिफ्थ पार्ट में हमें इक्वेशन दे रखी है two x minus one into x minus three is equal to x plus five into x minus one. चलो इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों जगह पे आपको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। पहले टू एक्स के साथ आपने x माइनस थ्री इस पूरे टर्म को मल्टीप्लाई करना है, फिर माइनस वन के साथ भी आपने इस पूरे टर्म को मल्टीप्लाई करना है। राइट हैंड साइड पे x के साथ पहले आप x माइनस वन को मल्टीप्लाई करोगे और उसके बाद फाइव के साथ पूरे टर्म को मतलब x माइनस वन को आपने मल्टीप्लाई करना है। आई होप आप ब्रैकेट्स आसानी से ओपन कर लोगे, काफी ज्यादा सिंपल है, मल्टीप्लाई करके आप यहां तक पहुंच जाओगे। अब एक टू एक्स स्क्वायर का two x square as it is, minus six x और माइनस एक्स ऐड होके माइनस सेवन एक्स बन जाता है, ये वाला three as it is, x square का एक्स स्क्वायर, ये फाइव एक्स में से एक एक्स माइनस कर दिया तो फोर एक्स रह गया, और ये माइनस फाइव का minus five as it is. अब सारे के सारे टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड पर लेके जाना है, सबके साइन चेंज करने हैं, और स्क्वायर वाले टर्म के साथ स्क्वायर वाले टर्म को लिखेंगे, एक्स वाले टर्म के साथ एक्स वाले टर्म को लिखेंगे, और कांस्टेंट नंबर के साथ कांस्टेंट नंबर को लिखेंगे।
तो पहले ये वाला two x square as it is, अब यहाँ से ये वाला जो एक्स स्क्वायर है इसे उस तरफ लेके जाएंगे तो साइन चेंज हो गया, माइनस का एक्स स्क्वायर हो गया। फिर माइनस सेवन एक्स का माइनस सेवन एक्स, और ये जो फोर एक्स है इसको आप उस तरफ लेके जाओगे तो साइन चेंज हो जाएगा, माइनस का फोर एक्स हो जाएगा। फिर लास्ट में ये प्लस थ्री का प्लस थ्री और ये माइनस फाइव को उस तरफ लेके जाएंगे ना लेफ्ट हैंड साइड पे तो साइन चेंज हो गया, ये प्लस का फाइव बन गया। अब टू एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर को माइनस कर दो तो एक एक्स स्क्वायर रह जाएगा और माइनस सेवन एक्स और माइनस फोर एक्स ऐड होके माइनस इलेवन एक्स बन जाता है और five plus three is equal to eight. तो ये हमारी फाइनल इक्वेशन बन गई है। क्योंकि ये वाली इक्वेशन QuadraticEquations की स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ मैच करती है तो इससे ये साबित होता है कि ये एक Quadratic Equation है। और देखो ना, x की जो हाईएस्ट पावर है वो टू है, वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू है, तो इसका मतलब ये एक Quadratic Equation है। नेक्स्ट सेवंथ पार्ट पे आते हैं। X प्लस टू का whole cube is equal to two x into x square minus one. अब हमने चेक करना है कि ये जो इक्वेशन हमें दे रखी है क्या ये एक Quadratic Equation है या फिर नहीं। तो उसके लिए हम लेफ्ट हैंड साइड को भी सिंप्लीफाई करेंगे, राइट हैंड साइड को भी सिंप्लीफाई करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो लेफ्ट हैंड साइड पे है x प्लस टू का होल क्यूब, तो इसे एक्सपैंड करने के लिए ना हमें a प्लस बी के होल क्यूब की आइडेंटिटी को यूज करना पड़ेगा। A प्लस बी का होल क्यूब होता है a cube plus b cube plus three a b into a plus b. ये देखो a प्लस बी का होल क्यूब होता है a cube plus b cube plus three a b into a plus b. इस आइडेंटिटी को यूज करके हम x प्लस टू के क्यूब को एक्सपैंड कर रहे हैं। तो एक्सपैंड करके अगले स्टेप में ये बन जाएगा x का cube plus two cube plus three into x into two into x plus two. इस आइडेंटिटी के हिसाब से हमने x प्लस टू के होल क्यूब को एक्सपैंड कर दिया। क्लियर हो गया ना? जहां पे a है वहां पे आपने x पुट करना है और जहां पे b है वहां पे आपने टू पुट करना है। जहां पर भी a है ना, a की जगह पे आपने x लिखना है और जहां पर भी b है, b की जगह पे आपने टू को लिखना है। तो वैसे करके हमने एक्सपैंड कर दिया। अब राइट हैंड साइड पे two x multiply by x square तो वो बन जाता है टू एक्स क्यूब, और टू एक्स को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया तो वो माइनस का टू एक्स बना। तो यहां तक क्लियर हो गया। अगले स्टेप पे आते हैं। एक्स क्यूब का x cube as it is, two का क्यूब होता है एट, और ये वाला टू और ये वाला थ्री मल्टीप्लाई होके सिक्स बन जाते हैं। एक्स का एक्स और ये वाली टर्म एज इट इज लिखी है, इन दोनों टर्म्स को भी एज इट इज लिख दिया। अभी x cube as it is, eight as it is, six x को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर बन जाएगा और सिक्स एक्स को टू से मल्टीप्लाई किया तो वो ट्वेल्व एक्स हो गया। इन दोनों टर्म्स को एज इट इज लिखना है। अब इन सारे टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाएंगे और स्टैंडर्ड फॉर्म के हिसाब से लिखेंगे। पहले क्यूब वाले टर्म को लिखेंगे, फिर स्क्वायर वाले टर्म को, फिर एक्स वाले टर्म को और लास्ट में कांस्टेंट नंबर को।
ये देखो एक्स क्यूब का x cube as it is, और ये जो टू एक्स क्यूब है इस टर्म को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाएंगे तो साइन इसका चेंज हो गया। फिर स्क्वायर वाले टर्म को लिखना है, ये सिक्स एक्स स्क्वायर का सिक्स एक्स स्क्वायर, इधर तो कोई स्क्वायर वाले टर्म है नहीं। फिर ये एक्स वाले टर्म को लिखेंगे ट्वेल्व एक्स, और ये माइनस टू एक्स इस तरफ आएगा तो साइन चेंज हो गया, प्लस का टू एक्स बन गया। और लास्ट में इस कांस्टेंट नंबर को लिखना है, प्लस एट को लास्ट में लिखा। देखा आपने, पहले क्यूब वाले टर्म्स आ रही हैं, फिर स्क्वायर वाले टर्म, फिर एक्स वाले टर्म्स आ रही हैं, लास्ट में कांस्टेंट नंबर आ रहा है। अब आगे सिंप्लीफाई करते हैं, ये x cube minus two x cube simplify होके माइनस का एक्स क्यूब बचेगा, सिक्स एक्स स्क्वायर का six x square as it is, twelve x और टू एक्स ऐड होके फोर्टीन एक्स हो गया, और ये प्लस एट का प्लस एट। अब इस इक्वेशन में क्योंकि वेरिएबल की हाईएस्ट पावर थ्री है तो इसका मतलब ये तो एक क्यूबिक इक्वेशन है। हमने चेक करना था कि ये Quadratic Equation है या नहीं, तो इसका आंसर है this equation is not a quadratic equation, it is a cubic equation. क्योंकि वेरिएबल की हाईएस्ट पावर थ्री है ना, तो इसका मतलब ये एक क्यूबिक इक्वेशन है। नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। एट्थ पार्ट में हमें इक्वेशन दे रखी है x cube minus four x square minus x plus one is equal to x minus two का होल क्यूब। अब हम इस इक्वेशन को पहले सिंप्लीफाई करेंगे, सिंप्लीफाई करने के बाद चेक करेंगे कि ये इक्वेशन एक Quadratic Equation है या फिर नहीं। तो लेफ्ट हैंड साइड पे जो टर्म्स दे रखे हैं उन्हें तो आपने एज it is लिखना है, पहले से ही वो सिंप्लीफाइड फॉर्म के अंदर है। ये राइट हैंड साइड पे x माइनस टू का क्यूब, इसे एक्सपैंड करना पड़ेगा। इसे एक्सपैंड करने के लिए ना हम a माइनस बी के होल क्यूब की आइडेंटिटी को यूज करेंगे। A माइनस बी का होल क्यूब होता है a cube minus b cube minus three a b into a minus b. A minus b का होल क्यूब होता है a cube minus b cube minus three a b into a minus b. उस आइडेंटिटी को यूज करके हम इसे एक्सपैंड कर रहे हैं, तो x माइनस टू का होल क्यूब बनेगा x cube minus two cube minus three into x into two into x minus two. Identity के हिसाब से हमने इसे एक्सपैंड कर दिया। लेफ्ट हैंड साइड पे कोई चेंज नहीं है, ये एज it is रहेगा। यहाँ पे हमें सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। ये देखो एक्स क्यूब का x cube as it is, ये टू का क्यूब होता है एट, ये माइनस का माइनस थ्री और टू को मल्टीप्लाई करके सिक्स बन गया, और ये वाला x as it is, x minus two को भी अभी एज it is लिखा। एक्स क्यूब का एक्स क्यूब माइनस एट का माइनस एट, अब ये माइनस सिक्स एक्स से दोनों को मल्टीप्लाई करना है, minus six x multiply by x वो बन जाएगा माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर, और माइनस सिक्स एक्स को माइनस टू से मल्टीप्लाई करके वो प्लस का ट्वेल्व एक्स आ जाता है। तो सिंप्लीफाई करके यहां तक पहुंच गए। अब सारे के सारे टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाएंगे और स्टैंडर्ड फॉर्म के हिसाब से लिखेंगे। पहले क्यूब वाले टर्म्स को लिखेंगे, फिर स्क्वायर वाले टर्म्स को लिखेंगे, फिर एक्स वाले टर्म्स को लिखेंगे और लास्ट में कांस्टेंट टर्म को लिखेंगे।
तो ये एक्स क्यूब का x cube as it is, और ये ये वाला जो एक्स क्यूब है उसे लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाएंगे तो साइन चेंज हो गया, तभी माइनस का एक्स क्यूब बन गया। फिर ये माइनस फोर एक्स स्क्वायर का minus four x square as it is, और ये देखो स्क्वायर वाले टर्म यहाँ पर भी है ना, ये माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाएंगे तो साइन उसका चेंज हो गया, प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर हो गया। फिर एक्स वाले टर्म माइनस एक्स का माइनस एक्स, और ये ट्वेल्व एक्स को उस तरफ लेके जाएंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व एक्स हो जाएगा। ये प्लस वन का प्लस वन और ये माइनस एट को उस तरफ लेके गए तो साइन चेंज हो गया, प्लस एट हो गया। देख रहे हो आप, पहले दोनों क्यूब वाले टर्म्स हैं, फिर स्क्वायर वाले टर्म्स हैं, फिर एक्स वाले टर्म्स हैं और लास्ट में कांस्टेंट टर्म है। अब एक्स क्यूब और माइनस एक्स क्यूब ये दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे, और सिक्स एक्स स्क्वायर में से फोर एक्स स्क्वायर माइनस कर दो तो टू एक्स स्क्वायर आ जाएगा, और माइनस एक्स और माइनस ट्वेल्व एक्स ऐड होकर माइनस थर्टीन एक्स बन जाता है, वन प्लस एक इज इक्वल टू नाइन। अब इस इक्वेशन में क्योंकि x की हाईएस्ट पार्ट टू है तो इसका मतलब ये एक QuadraticEquation है। डायरेक्टली भी आप लिख सकते हो given equation is a quadratic equation, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो it is of the form a x square plus b x plus c is equal to zero, so it is a quadratic equation. क्योंकि ये वाली इक्वेशन QuadraticEquation की जनरल फॉर्म के साथ मैच कर रही है तो इससे साबित होता है कि ये एक QuadraticEquation है।